हालो सुडेंट सीमती मोहरीदे विता पड़िया कन्य माहविदाले के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत है आज का जो मेरा टॉपिक है वो है साइमल्टेनिस एक्वेशन इन फ्रेक्शन फॉर्म इतने दिनों तक अपन जो पढ़ रहे थे साइमल्टेनिस एक्वेशन नॉर्मल एक्वेशन की फॉर्म में दी वही थी अपने को दो एक्वेशन गीवन होती और उनकी हेल्ट से अपन जो वेरियेबल से उनकी वैल्यू को आपन फाइंड आउट करते थे अब जो है वह अपने को यहाँ पर जो साइमल्टेनिस एक्वेशन होगी वह किस फॉर्म में दिए होगी फ्रेक्शन फॉर्म यानि भिन के रूप में गिवन होगी और उसको अपने को यहाँ पर सौल करके आंसर को फाइंड आउट करना होगा ठीक है तो फ्रेक्शन फॉर्म में देखेंगी वहले तो इसको आप दिखाने का तरीका देखते हैं फ्रेक्शन फॉर्म में यह इस तरह से गिवन होगी डीवन डीएक्स बाइपी इक्वल्स डीवाई बाई क्यू और डीजट बाई आर इस तरह से यह वेल्यू जो है वह और अपने को इसका answer जो है वो values जो है वो अपने को यहाँ पर find out है करनी होगी जो एक equations होती है equation की form में जो है वो इसके answer को निकालना होगा अगर यह इस तरीके से नहीं देखे equations को आपको अलग तरीके से दिवी हो मालो आपसे दियावा है P1DX Q1DY प्लस R1DZ बराबर 0 एक तो यह equation दे रहे की है A कर P2DX प्लस Q2DY प्लस R2DZ बराबर में 0 यह value given है तो इस value को अपन इस form में पहले क्या करेंगे change करेंगे तो देखे change करेंगे तो अपने पास यहाँ पर क्या बनेगा DX DX के नीचे क्या लिखा जाएगा इनका multiply लिखा जाएगा यानि DX के नीचे अपन यहाँ पर क्या लिखेंगे Q1R2 minus Q2R1 यह value यहाँ पर रखी जाएगी फिर जब अपन DY की बात करेंगे तो DY के अंदर P1R2 minus R1P2 यह होगा लेकिन इसको उल्टा लिखा जाएगा R1P2 को पहले लिखा जाएगा क्योंकि यह value minus की होती है इसलिए अबन minus से multiply करके फिर लिखेंगे तो R1P2 minus R2P1 यह value लिखे जाएगी और DZ के अंदर लिखेंगे तो यह लिखा जाएगा P1Q2 minus Q1P2 यह value यहाँ पर अपने को easily जो है वो find out हो जाएगी ठीक है और इनको अपन क्या लिख लेंगे P, Q और R जो है वो यहाँ पर put कर लेंगे इस equation में change होगे फिर इस equation के अंदर अपन क्या कर लेंगे value को change करके अपन answer को find out कर लेंगे तो स्टार्ट करते हैं अपने इंको example की help से अच्छे से समझते हैं इनको तो किस तरह से अपन ऐसी हाइमन टेरिस equation को solve करते हैं यहाँ पर अपने पास solution जो है वो दो equations की form में तीन equations की form में जिस तरह से भी अपने को find out होता है यह हो सकता है तो देखिए अगर आपने पहला example यहाँ पर solve करते हैं अपने पास given है x dx बटा y square z और बराबर में given है अपने पास में dy बटा x z और dz के नीचे given है y square यह value अपने को given है और इसके head से अपने को क्या करना है equations को find out करना है तो अपन देखिएंगे यहाँ पर पहले अपन पहला और दूसरा पद उसको देखते हैं अपने को जो variables जैसे यहाँ पर dx और dy के बीच में ले रहे हैं तो यहाँ पर जब अपने इसको सरल करें equations की form में इनको ले है तो अपने पास में z का element नहीं बचना चाहिए अगर z का element बच रहा है तो फिर अपन इन दोनों को नहीं लेके किसी और terms को एक दूसरे के साथ लेके अपने equation का formation ने करेंगे पर ऐसा नहीं हो रहा है अपने इन दोनों को देखे करते हैं x बटा y square z बराबर dy बटा x z यह value है यहां पर तो देखे z से z क्या हो गया cancel हो गया तो अपने देखो यहां पर dx और dy की ही equations अपने पास बचनी हैं तो इसको मैं लिखूँ तो यह x इदर multiply तो x square dx बराबर y square dy यही बचा ना अब मैं इसको इदर ले आती हूँ तो equation मनी x square dx minus है y square dy बराबर में 0 यह value अपने पास find out हुई है अब अपने इसका क्या करवा लेंगे integration करवा लेंगे तो लिखेंगे समा कलन करने पर तो जब अपन समा कलन कराएंगे तो अपने पास क्या value find out होगी x cube by 3 minus y cube by 3 बराबर c1 ठीक है अब यह 3 common लेकिए अपने उदर बेज देते हैं तो equation क्या मन जाएगी x cube minus y cube बराबर 3 c1 और इसको आप k भी put कर सकते हो ठीक है इस तरह से अपन equation के solution को यहाँ पर find out तो यह अपना इसका पहला solution अपने पास find out हो जाएगा ठीक है अब इसके अपन दूसरे solution को देखते हैं अब देखो दूसरा यह तो एक्स और y में equation बनी अब xz या yz किसी में से और equation बन रही है तो उसको भी अपन देखेंगे तो अपन यहाँ पर देखते हैं अपन पहले पदगो और इसको बराबर करेंगे पहले और लास्ट को पहले और दूसरे को तो अपने करके देख लिया वह तो एक्स और y में equation बनी है इन दोनों को जब अपने एक जगा करेंगे तो यह दोनों एक दूसरे को कट नहीं करेंगे एक्स और y के elements में यहाँ पर बच जाएंगे तो यहाँ पर solution find out है नहीं होगा तो मैं क्या करते हूँ इसको और इसको बराबर करते हूँ तो लिखते हैं समी करन के प्रत्तम वय अंतिम भाग से अंतिम भाग से देखिए अपने पास क्या बनता है एक्स डी एक्स बटा y इसकोईर जेड बराबर में हैं d जेड बटा y इसकोईर y square से y square cancel हो गया तो x dx बराबर अपने पास क्या बज़ गया z dz तो इसको इधर ले आती हूँ तो x dx है minus z dz बराबर में क्या हो गया 0 यह equation अपने पास find out होगी अब इसका क्या करेंगे sum a column तो लिखेंगे sum a column है करने पर तो sum a column करेंगे तो यहां आएगा x square by 2 minus z square by 2 बराबर c2 तो इस 2 को उधर ले जाते हैं तो x square minus z square बराबर 2 c2 यानि इसको कोई k1 put कर देते हैं इस तरह से अपने पास में यहां पर जो 2 equations है यहां पर x cube minus y cube वाली और एक यह equations है यह दोनों मिलाकर जो दोनों equations होगी कि वह इस equation का क्या हो जाएगा solution की form में अपने को find out हो जाएगा इस तरह से अपन कोई भी जो equation है उनको easily आपर solve कर सकते हैं अब एक और example की हिस से इसको अच्छे से समझते हैं कि किस तरह से यह आगे solve हो सकता है अगर क्या इसमें एक solution भी possible हो सकता है क्या तो इसमें देखिए next अपन लेते हैं dx बटा 1 प्लस sorry बराबर dy बटा 3 बराबर भी अब आएं dz बटा 5z प्लस 10 y माइनस 3x यह value अपने पास है ठीक है तो आपन देखिए इसमें पहले दो ट्रम तो अपने को बराबर कर नहीं है तो समी करेंगे प्रथम दो भाग से पहले तो यह करेंगे प्रथम दो भाग से तो देखिए क्या बनेगा dx by 1 बटा dy by 3 तो मैं यहां लिख सकती हूं y dy minus 3 dx है बराबर है 0 लिख सकती हूं यहां मैंने तीरचा multiply करके मैंने पक्षांतर ने करा दिया तो अब देखिए समा कलंग कर देते हैं इसका लिखेंगे समा कलंग जब समा कलंग करेंगे तो यहां आएगा y इधर माइनस आएगा 3x बराबर में c constant है इसको equation number है अब आप चाहिए इसका और इसको ले लो इसका और इसका ले लो इन दोनों में से कोई भी दो भाग ले तो मैं क्या करते हूं समी करण के प्रत्थम वे अंतिम भाग से पहला और लास्ट का जो पद है उसको अपन या बरे ले ले लेते हैं तो देखे क्या बनेगा अपने पास इसका solution फाइंड आउट करेंगे अपन तो लिखेंगे dx by 1 बराबर dz बटा 5z plus 10 है जो y-3x है उसको मैं समी करण एक से क्या पूट कर दूँगी c पूट कर दूँगी तो constant हो गया यह अब देखें अपने पास क्या value बती है यहां पर dz का dz ही रहेगा dx बराबर dz बटा 5z है प्रसे 10 है c टीक है अब इसका क्या कर देते हैं अपने समा कलने करवा देते हैं तो देखें समा कलन करवाने पर क्या value बसती है अपने पास तो जब आपने समा कलन कराएंगे देखेंगे समा कलन करने करने पर तो जब समा कलन करेंगे तो इदर आजाएगा x और इदर आजाएगा 1 by 5 log 5z plus 10c और प्लस में आजाएगा log c ठीक है इस तरह से आजाएगा अब इसको अपन क्या कर लेंगे चेंज कर लेंगे तो जब आपने इसको चेंज करेंगे तो अपने पास जो equation है वो find out हो जाएगी लेकि किस तरह से यहां पर यह 5 5 से multiply हो जाएगा पूरा 5 x बराबर में हो जाएगा log 5z plus 10c और यह तो constant है तो 5 से multiply होगा तो कोई फरक पढ़ने वाला है नहीं इसको तो में log c ही रहने देती हूँ ठीक है वो भी माइनस का ले सकते हैं अपने यहां पर जो equations है उनको बना लेके अब मैं इसको इधर ले आते हूं तो यह बन जाएगा c e की पावर 5 x है और log अटा तो भचा 5z plus 10 c अब इस c की value यहां पर c1 ले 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 इसको c नहीं रखके तो यह हो गया c1 अब देखिए जो c अपने लेट किया था पहले integration के अंदर उसकी value को वापिस अपने पर देते हैं तो अपने पास answer जो है वो find out हो जा रखने पर c का माने रखने पर जब c का मान रखेंगे तो यह बनेगा 5z plus 10 y minus 3x और बराबर में c1 e की power 5 x यह value जो होगी कि क्या जाएगा अपना इस समी करण का जो combined hell है अब इस हल है उसके रूप में यहां पर define हो जाएगा ठीक है इस तरह से कोई भी जो equations होती है उनकी जो दो values है कोई भी दो values है उनको अपन equal करके easily जो answer है उसको यहां पर इस तरह से find out कर सकते हैं ठीक है तो simultaneous equation जो fraction form में अपने पास में define थी उनको solution करने के लिए उनके कोई भी दो जो part होते हैं उनको पहले equal करना होता है उनके समाक learn करने होते हैं अपने पास यहां पर equal करने पर अपने पास एक जो equation है वो सही तरीके से कोई भी दो variable के अंदर अच्छ से rearrange हो के परतिस्थापित होके अपने answer find out हो सकते हैं तो इस तरह से आपको जो है वो इन terms को विवस्तीत करके answer find out करना है ठीक है तो आप इस video को ध्यान से देखेगा और कुछ भी नहीं समझ में आता तो share कीजिएगा thank you so much